हेलो नमस्कार, kadians cooking में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर के आई हूँ बहुत ही कमाल के किचन के टिप्स जो मेरे काफ़ी काम आते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं सबसे पहले टिप की तरफ। अगर आप बिगनर हैं और आटा गूँथने में थोड़ी सी दिक्कत आती है या आटा सॉफ्ट नहीं बनता है और उसके बाद में जो आप रोटियां बनाते हैं वो भी थोड़ी सी हार्ड होती है, सॉफ्ट वाली रोटी नहीं बन पाती, तो एक सिंपल सा तरीका है सर्दियों में आटा गूँथते समय जब आप पानी डालें तो आप उसे थोड़ा सा गुनगुना कर लीजिए और फिर आप आटा गूँथिएगा, आपका आटा एकदम सॉफ्ट भी बनेगा। और अगर आटा सॉफ्ट बनता है तो उसकी रोटियां भी सॉफ्ट बनती हैं। तो ये एक सिंपल सा तरीका है, अगर आप बिगनर हैं तो आपके काफ़ी काम आने वाला है। तो अगर आप सर्दियों में नॉर्मल पानी से आटा भिगोते हैं तो बहुत ही सख्त आटा हो जाता है, क्योंकि जाड़े के समय में पानी भी ठंडा होता है हमारे फ़िल्टर वगैरह में भी। तो इस वजह से अगर आप पानी को थोड़ा सा गर्म करके फिर आप आटा बनाएंगे तो बहुत ही आसानी के साथ में आटा गुथ जाता है, एकदम सॉफ्ट और अच्छे से अब आप उसे मसल भी सकते हैं, क्योंकि ये नरम हो जाता है तो लचीला हो जाता है, इसको आप अच्छे से गूँथ सकते हैं और आटा इस वजह से सॉफ्ट बनता है और इसकी रोटियां भी बहुत ही अच्छी सॉफ्ट बन जाती हैं। और आटा गूँथने में भी आप देखेंगे कि बहुत जल्दी आटा गूँथ करके तैयार हो जाता है जब आप गुनगुने पानी से आटे को भिगोते हैं। और इस तरीके से आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ में आप इसे सॉफ्ट और बहुत ही अच्छे से तैयार कर सकते हैं और बहुत जल्दी ये काम हो जाता है, समय भी कम लगता है, आपकी मेहनत भी कम लगेगी और रोटियां बहुत ही अच्छी और सॉफ्ट और एकदम फुली फुली रोटियां आपकी तैयार होने वाली हैं। तो अगर आपको ये ट्रिक अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अब अगले ज़बरदस्त टिप की तरफ। अगर आप अक्सर अपनी रेसिपीज़ में नींबू का यूज़ करते हैं और यूज़ करने के बाद में इस छिलके को आप फेंक देते हैं तो इसे आप दोबारा से यूज़ कर सकते हैं अपनी क्लीनिंग में किस तरीके से, तो चलिए वो मैं आपके साथ में शेयर करती हूँ। मैं अक्सर नींबू के छिलकों को फेंकती नहीं हूँ, क्योंकि जितना रस और जितने फ़ायदे हमारे नींबू के रस में हैं उससे कहीं गुना ज़्यादा इस छिलके में भी इसके फ़ायदे हैं जो हमारे बहुत काम आते हैं। और स्पेशली मैं किचन के क्लीनिंग में इसे अक्सर यूज़ करती रहती हूँ। तो इस छिलके को आपको पानी में डिप करके रख देना है लगभग दो तीन घंटे के लिए, या आप ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं। और इसमें फिर आप डाल दीजिएगा थोड़ा सा विनेगर यानी सिरका जो हम चाउमीन वगैरह में यूज़ करते हैं, और इसे आप माइक्रोवेव में रख करके माइक्रोवेव को क्लीन कर सकते हैं। जो भी ग्रीस वगैरह जो जम जाती है, जो चिपचिपापन हमारे माइक्रोवेव में इकट्ठा हो जाता है, उन सबको ये बहुत ही अच्छे से साफ़ कर देगा और वो भी फटाफट से। तो जो स्टीम बनती है उस वजह से जो ये सिट्रस पानी हो गया है, जो खट्टा पानी है, इसकी वजह से बहुत ही जल्दी जो ग्रीस है, जो चिपचिपापन है वो उतर जाता है। तो यहाँ पर पानी दो मिनट के बाद में अच्छा गर्म हो चुका है। तो इसी गर्म पानी को आप एक किचन टॉवल या किचन स्पंज वाइप वगैरह लेकर के अच्छे से निचोड़ते हुए इसमें डिप करते हुए फिर आप साफ़ कर लेंगे तो आप देखेंगे कि जो चिपचिपापन है, जो ज़िद्दी चिकनाई है वो बहुत ही आसानी के साथ में उतर जाती है और आपका जो माइक्रोवेव है वो अच्छे से शाइन भी करता है और साथ ही साथ जो भी बैक्टीरिया वगैरह जो खाने के कण इसमें रह जाते हैं, जिस वजह से फिर इसमें बैक्टीरिया वगैरह हो जाता है, तो उन सबको आप साफ़ कर लें। और नहीं तो कॉकरोच वगैरह हमारे माइक्रोवेव में बहुत ही आसानी के साथ में फिर आने लग जाएंगे, तो वो सारी गंदगी साफ़ हो जाती है, सारे बैक्टीरियाज ख़त्म हो जाते हैं। और ये आप देख सकते हैं शाइन भी ज़बरदस्त आ चुकी है और साथ ही साथ जो जितनी चिकनाई थी वो भी आसानी के साथ में उतर जाती है। और सफाई करते समय हमेशा प्लग को निकाल करके फिर ही आप साफ़ कीजिएगा और दो तीन घंटे के लिए ऐसे ही डोर को खुला छोड़ देंगे तो अंदर से भी सूख जाएगा और फिर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप इस तरीके से हफ्ते में एक बार सफाई कर लेते हैं अपने माइक्रोवेव की, तो इसमें कभी भी कॉकरोच नहीं आएगा और ये अंदर से एकदम साफ़ भी रहेगा, कोई ग्रीस या गंदगी चिपचिपापन इसमें नहीं रहेगी। अगर टिप अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अभी बढ़ते हैं अगले ज़बरदस्त टिप की तरफ। अगर आपका अदरक और हरी मिर्च का जो पेस्ट अगर आप बना के रखते हैं वो ख़राब हो जाता है या उसमें स्मेल आती है, तो इस तरीके से आप बना करके रखिएगा। महीनों भर आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और फिर आप अपनी रेसिपीज़ में इसको आसानी के साथ में यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से अगर आप हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट बना करके रखेंगे तो ये लंबे टाइम तक फ्रेश भी रहता है और आपका समय भी किचन में कम लगेगा, क्योंकि कुकिंग के समय काफ़ी सारा टाइम लग जाता है। तो आप अपनी अलग-अलग रेसिपीज़ को टेस्टी बनाने के लिए अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बना करके देखिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है लगभग डेढ़ सौ ग्राम के करीब अदरक और लगभग सौ ग्राम मेरे पास यहाँ पे हरी मिर्च है। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से इन दोनों ही चीज़ों को पहले हम धो लेंगे और इसके बाद में किसी कॉटन के कपड़े पे रख करके हम इनको सुखा लेंगे। सुखाने से इसमें कोई नमी या मॉइस्चर वगैरह नहीं रहता है, ताकि हमारा जो अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट है वो लंबे टाइम तक फ्रेश रहे, ख़राब ना हो। अगर पानी रह जाएगा तो हमारा अदरक का पेस्ट जो है वो ख़राब हो सकता है। तो अच्छे से मैंने इनको अभी लगभग एक घंटे के लिए कॉटन के कपड़े पे रख करके सुखा लिया है। उसके बाद में अदरक को छील करके चॉप कर लीजिएगा और जो हरी मिर्च पे जो डंडी रहती है उनको हम काट करके अलग कर देंगे। तो अब इनको हम पीस लेते हैं मिक्सी के जार में डाल करके। तो एक सीक्रेट तरीका है जिस वजह से आपका ये जो अदरक हरी मिर्च का पेस्ट है लंबे टाइम तक फ्रेश रहे। तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है। यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं जो भी आप अपने खाने में कुकिंग में यूज़ करते हैं। इसके बाद में आपको इसमें नमक डाल देना है। लगभग डेढ़ बड़ी चम्मच मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है और आधी बड़ी चम्मच मैंने इसमें हल्दी डाल दिया है। ये सारे ही जो चीज़ें हमने इसमें डाले हैं ये हमारे इस पेस्ट को फ्रेश बनाने में या प्रिजर्व करने में काम आता है। तो नमक, तेल और हल्दी ये तीनों चीज़ें आप डाल करके पीस लीजिएगा। और बैचेस में मैं डाल करके इनको अभी पीस रही हूँ, तो अभी और मैं इसमें बिल्कुल भी ये सारी चीज़ें नहीं डालूँगी। तेल हल्दी या नमक वगैरह। तो बस ये चीज़ें हमने डाल ली हैं और पीस लिया है। बैचेस में मैं इसको पीस रही हूँ ताकि अच्छे से फ़ाइन सा पेस्ट तैयार हो जाए। और ये आप देख सकते हैं एकदम ज़बरदस्त पेस्ट इसका तैयार हो चुका है। और इसको अब हम एयर टाइट डब्बे में डाल करके स्टोर करके रख सकते हैं और ये महीनों भर तक ख़राब नहीं होता है। आप इसको नॉर्मल फ्रिज में ही रख सकते हैं, ऊपर फ्रीज़र में रखने की ज़रूरत नहीं होती है। जहाँ पर हम बर्फ़ वगैरह जमाते हैं वहाँ रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, महीनों भर तक ये ख़राब नहीं होता है। तो ये अब आप इसको कांच के किसी कंटेनर में डाल करके फिर आप इसे फ्रिज में रख लीजिए। और आप देख सकते हैं जार पे और ढक्कन पे काफ़ी सारा पेस्ट लगा रह गया, तो थोड़ा सा पानी डाल करके इसको आप धो लीजिए और तुरंत ही आज या कल में जो आप कुकिंग में इसको यूज़ कर सकते हैं, जैसे दाल में या सब्जियों में, ताकि कोई भी वेस्टेज वगैरह ना हो। और इस तरीके से ढक करके आप फ्रिज में रख सकते हैं उस पानी को और अपनी दाल सब्जियों में इसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं अपने अदरक और हरी मिर्च के पेस्ट को, ताकि आपकी कुकिंग के टाइम पे आपका समय कम लगे और बाहर के मिलावटी चीज़ों से भी आप बच सकते हैं, ताकि आप घर पे बनाएं, फ्रेश बनाएं।
बाहर।
चलिए बढ़ते हैं अब एक और बहुत ही ज़बरदस्त हेल्दी वाली रेसिपी की तरफ। मैं बनाने वाली हूँ कच्ची हल्दी का बहुत ही टेस्टी वाला अचार। और अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इसे बना सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी तामझाम नहीं है, एकदम सिंपल सा तरीका है। और कच्ची हल्दी वैसे भी बहुत ही गुणकारी और बहुत ही लाभदायक होती है। तो चलिए इसका हम अचार बना लेते हैं। सिंपल सा अचार है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच कलौंजी, आधी चम्मच मेथी, लाल मिर्च का पाउडर स्वाद के अनुसार, नमक ले लीजिएगा स्वाद के अनुसार और गरम मसाला, थोड़ी सी हींग हम डालेंगे, सिरका हम डालेंगे और सरसों का तेल मैंने यहाँ पर यूज़ किया है इस अचार को बनाने के लिए। आप कोई भी तेल का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधी किलो कच्ची हल्दी ली है, उसे अच्छे से पहले धो लिया था और उसके बाद छील करके फिर मैंने राउंड शेप में ही कट कर लिया। आप चाहे तो लंबे लंबे पीस में भी कट कर सकते हैं। और ये सारे मसाले आप तैयार करके रख लीजिए। अब एक कढ़ाई में हम डाल देंगे सरसों का तेल। तो लगभग एक कप जितना मैंने सरसों का तेल डाल दिया या एक कटोरी जितना। और तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे हींग, ज़ीरा और जो मेथी के दाने थे आधी चम्मच जितना, और कलौंजी हम इसमें डाल देंगे। इन सबको हम कुछ देर के लिए भून लेते हैं और इसके बाद में फिर हम इसमें डाल देंगे कच्ची हल्दी, और ये आधा किलो है। और इसको हम लगभग चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम से लो हीट पे पका लेते हैं। तो इससे क्या होगा, हमारा जो अचार है वो तुरंत ही फिर आप बना करके खा सकते हैं। इसको आपको पकाने के लिए या मैच्योर होने के लिए दो चार दिन के के लिए छोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस तरीके से जब आप फ्राई करके इस तरीके से बनाएंगे हल्दी का अचार तो ये सालों साल ख़राब नहीं होता है। तो इसी तरीके से मैं हमेशा बना करके रखती हूँ और ये बहुत बहुत ही टेस्टी अचार बनता है और सिंपल है और ये हेल्दी भी होता है। जब भी गले में दर्द या फिर कोई जॉइंट पेन वगैरह हो रहा है या खाने में अगर आपको डाइजेशन में प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस अचार का सेवन करें, बहुत ही अच्छा होता है, ये बहुत ही गुणकारी है। अब चार से पाँच मिनट के बाद में फिर मैं इसमें मसाले डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है थोड़ा सा सौंफ, लाल मिर्च का पाउडर, गरम मसाला और नमक स्वाद के अनुसार। इन सबको अब हम मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे क्योंकि तेल अच्छा गर्म है तो मसाले इसी में बस पक जाएंगे। और ये देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। जो तेल अलग से दिख रहा था वो सारा मसालों ने सोक कर लिया है। तो एक बार अच्छे से चला देते हैं और फिर इसे हम जाली लगा करके छोड़ देते हैं। तो लगभग दो तीन घंटे के बाद में फिर आप देखेंगे ये अच्छा ठंडा हो जाएगा। तब आप इसमें थोड़ा सा डाल दीजिएगा काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर कच्ची हल्दी के साथ में यूज़ किया जाता है ताकि डाइजेशन में और अच्छा हेल्प करता है। और इसमें अब मैंने डाल दिया थोड़ा सा सिरका। सिरका लगभग तीन से चार चम्मच जो खाने की चम्मच होती है उतना आप डाल सकते हैं, या आधा कप जितना भी आप डाल सकते हैं, क्वांटिटी पे डिपेंड करता है सिरका। और फिर अच्छे से मिक्स करने के बाद में हम एक साफ़ सुथरी कांच की बरनी में इसको डाल करके रख देंगे और फिर आप इसे तुरंत ही खा सकते हैं। आपको इसे मैच्योर होने के लिए रखना नहीं है कि ये गल जाए, ये अभी गल चुका है और ये तैयार है एकदम। आप तुरंत ही आप इसे अपने रोटी पराठे या चावल के साथ में आप इसे एंजॉय कीजिए। तो चलिए अभी बढ़ते हैं अगले टिप की तरफ। अगर सर्दियों में खुश्की हो चुकी है, बालों में डैंड्रफ है और खुजली वगैरह होती है, इरिटेशन होती है, तो एक सिंपल सा तरीका है, सिर्फ दो चीज़ों से आप बना सकते हैं एक ज़बरदस्त रेमेडी जो आपके डैंड्रफ को ट्रीट कर सकता है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है सरसों का तेल। सरसों का तेल तासीर में गर्म होता है और सर्दियों में आप इसको ज़रूर से यूज़ कीजिएगा अपने स्कैल्प पे, अपने बालों के लिए, अच्छी हेल्थ के लिए, अपने बालों की अच्छी हेल्थ के लिए। और इसमें हम डाल देंगे नींबू का रस। तो अगर तीन चम्मच अगर आप सरसों का तेल ले रहे हैं तो एक चम्मच जितना आपको नींबू का रस लेना है और थ्री इस टू वन का रेशियो आप रखिए और अच्छे से फिर आप इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लीजिएगा। और फिर इसको अगर आप अपने स्कैल्प पे लगाते हैं तो आप देखेंगे आपके जो स्कैल्प में जो खुजली वगैरह हो रही थी या जो फंगस है जिसकी वजह से आपको डैंड्रफ वगैरह दिखने लग गया है, तो ये बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है। नींबू में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो डैंड्रफ को बनाने वाले फंगस को ख़त्म करता है और जो हमारा स्कैल्प है उसका पीएच लेवल भी बैलेंस करके रखता है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद में फिर आप इसे अपने बालों में, अपने स्कैल्प पे मसाज करके बीस मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा और हर तीन से चार दिन के बाद में आप इस प्रोसेस को रिपीट करेंगे तो डैंड्रफ एकदम ख़त्म हो जाएगा, बाल एकदम साफ़ रहेंगे, उनमें डैंड्रफ अलग से नहीं दिखेगा, खुजली नहीं होगी, कोई फंगस वगैरह होगा तो वो सब ख़त्म हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी और यूज़फुल लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली मेरी सभी वीडियोस की अपडेट्स आपके फ़ोन पे सबसे पहले पहुंचे। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की वीडियो में आपको सबसे अच्छा और बेस्ट वाला टिप कौन सा लगा।
और अगर आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी है तो शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि ये कुछ टिप्स उनके भी काम आ सके, उनका भी किचन का काम आसान और बेहतर बन सके। और आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप अपने लाइक के ज़रिए मुझे मोटिवेट करते हैं ताकि मैं इस तरह की यूज़फुल वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के लिए लेकर के आती रहूँ। Thank you for watching, stay connected.